Patna पुलिस ने फुलवारी शरीफ के नया टोला से आतंकी गतिविधि में शामिल दो संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उनके पास से कई विदेशी दस्तावेज जब्त किए हैं, जो प्रतिबंधित और गिरफ्तार दोनों संदिग्धों के तार कई देशों से जुड़े हैं। फुलवारी शरीफ के ASPManishKumar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि फुलवारी शरीफ के नया टोला स्थित अहमद पैलेस में मोहम्मद जलालुद्दीन, जो झारखंड पुलिस का सेवानिवृत्त सब इंस्पेक्टर है, और AtharParvez मिलकर संगठन चला रहे हैं। ये दोनों संगठन के माध्यम से समाज के अशिक्षित और गुमराह छात्रों को अपने संपर्क में लाकर उन्हें आतंकी गतिविधि की प्रशिक्षण देते थे। पुलिस से बचने के लिए दोनों संदिग्ध आतंकी पीएसआई और एसडीपीआई पार्टी के झंडे तले इस कार्य को किया करते थे। AtharParvez पूर्व से सीमी के कार्यकर्ता रहे हैं, साथ ही आतंकी गतिविधि में इसका संलिप्तता मिली हुई है। और अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर हमारे सहयोगी Patna से शक्ति जुड़ चुके हैं। शक्ति, क्या कुछ अपडेट है? दोनों संदिग्ध गिरफ्तार हुए हैं आतंकी गतिविधि में।
राजधानी Patna में Patna पुलिस को एक बड़ी कामयाबी जो है वो मिली है। आपको पता है कि दो संदिग्ध आतंकवादी कहें उसको Patna पुलिस ने गिरफ्तार किया है। दोनों जो कई तरह के पुलिस ने खुलासा किया है कि दोनों जो है कई आपराधिक मामलों के साथ साथ जो इस तरह से वो लोग जो है आतंकवादी जो थे वो बाहर के जो Bihar के अलावा दूसरे राज्य केरल, तमिलनाडु के साथ साथ आपको पता है उत्तर प्रदेश और कई अन्य राज्यों से जो लोगों को जो युवा थे जो कम पढ़े लिखे थे उन लोगों को जो है वो यहाँ ट्रेनिंग दे रहे थे और गुमराह कर रहे थे। साथ ही साथ देश और जो एक खास धार्मिक जो धार्मिक कर रहे उसकी ट्रेनिंग दे रहे थे और कई पुलिस ने उनके पास से कई आपत्तिजनक और हथियार बरामद किए हैं। साथ ही साथ आपको बता दें कि Patna पुलिस ने कहा है कि जो आतंकवादी दोनों संदिग्ध हैं उन पर एक जो है पूर्व सिमी का जो है वो सदस्य भी रह चुका है। और जब Patna बम ब्लास्ट हुआ था, जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पहले से पहले Patna में गांधी मैदान में वो रैली करने आए थे, तो उसमें जो ब्लास्ट हुआ था उसमें भी जो है इसके भाई के जो है एक आरोपी है और उसमें भी इसने बेलर का काम किया था। कई ऐसे मामले हैं जिसपे जो है दोनों अपराधियों की संलिप्तता बताई जा रही है। तो बहरहाल जो है अब Patna पुलिस जो है दोनों को गिरफ्तार करके अब पूछताछ कर रही है। जी अनुष्का।
धन्यवाद शक्ति तमाम जानकारियों के लिए।
समुदाय विरोधी कार्य किया जा रहा है। हमें सूचना प्राप्त हो रही थी और हम सूचना का सत्यापन एजेंसी से करा रहे थे। तभी 11/7/2022 को हमें एग्जैक्ट और पिन पॉइंट इंफॉर्मेशन मिला कि वहाँ पे अहमद पैलेस में, इसोपुर में नहर के पास अहमद पैलेस में ऊपरी मंजिल पर पिछले 2 महीने से ऐसी एक्टिविटी चल रही है जिसका कोई नाम नहीं है, जिसमें दूसरे राज्यों से लोग आ रहे हैं। जो लोग आ रहे हैं बहुत ही संदेहास्पद आ रहे हैं। इवन कुछ लोगों को हम लोगों ने टेक्निकली और साइंटिफिकली चेक कराया तो वो लोग नाम बदल करके एयर टिकट, नाम बदल करके होटल में रुकना, ये सब कर रहे थे। हम लोगों ने टेक्निकल इंफॉर्मेशन से, टेक्निकल हमारे पास जो टेक्नोलॉजी और साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन है उससे प्रूफ कराया और 11 तारीख को हम लोगों ने रात में रेड किया तो वहाँ पे 2 व्यक्ति मिले जिनका घर था मोहम्मद जलालुद्दीन, जो रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर है JharkhandPolice से, और AtharParvez, जिसके बारे में अभी तक जो सूचना प्राप्त हुई है वो सिम्मी के पूर्व सदस्य रहे हैं। 2013, 2001-2 में जब सिम्मी बैन हुआ था तो Bihar में जो ब्लास्ट्स हुए थे उसमें इनके छोटे भाई मंजर परवेज जेल गए थे और 2001, 2003 और 2013 में Bihar में जो केसेस हुए हैं टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के, उन सारे केसेस के अभियुक्तों के ये बेलर हैं।